Hello and welcome friends, filter apply करने के लिए Microsoft Excel में कई तरीके हो सकते हैं, जिनमें दो shortcut keys भी हैं, जिनके बारे मैंने आपको बताया था, ये दोनों क्या है देखिए, ये तो देखिए, यहाँ पर आप गार अगर आप filter यूज करना चाहते हैं, तो आप पहले shortcut की तो लगा लिए Alt D F F, जैसे ही Alt D F F Ctrl Shift or L, जैसे प्रेस करेंगे ये apply हो जाएगा, देखिए, filter apply हो गया, यहाँ से आप filter कर सकते हैं, according to your wish, देखिए, ये मैं filter करके भी दिखा रहा हूँ आपको, ठीक है, अगर आप इसको हटाना चाहते हैं, तो आप वापिस से प्रेस कर दीजिए, Ctrl Shift or L, देखिए, ये remove भी ह जो गया, पुछस परिकेसे!